Hello friends, welcome back to my channel Desi Kitchen और मैं हूं ममता। आज हम बिल्कुल शादियों में जो रबड़ीदार क्रीमी टेक्सचर की खीर बनती है आज हम वही बनाएंगे, वो भी मिनटों में। घंटों बनने वाली खीर आज हम मिनटों में बनाएंगे। आप देख सकते होगे फ्रेंड्स, ये खीर हमने बनाई है, कितनी क्रीमी टेक्सचर का और कितना रबड़ीदार दिख रहा है। तो हाँ फ्रेंड्स, हाँ आप भी इसे बहुत ही आसानी से घर पर बना सकते हैं। गैस के पास खड़े होकर बहुत टाइम तक हम खीर बनाते हैं, जिसमें मेहनत तो लगती है, साथ में गैस का खर्चा वो अलग। तो मैं एक सीक्रेट बताऊंगी जिससे आपकी खीर जो है बहुत कम समय में एकदम गाढ़ी और रबड़ीदार जो शादियों में बनती है बिल्कुल वैसी ही बनेगी। तो फ्रेंड्स, इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे दो लीटर फुल क्रीम दूध ले रही हूँ। एक स्टील के बर्तन में मैंने थोड़ा सा पानी इसमें डाल दिया ताकि जो हम इसमें दूध इसको उबालेंगे तो नीचे बिल्कुल भी ना लगे। तो इसके लिए हम थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर दिए। उसके बाद यहाँ पे मैंने दो लीटर फुल क्रीम दूध का यूज़ कर रही हूँ। उसके बाद ये नॉर्मल राइस है फ्रेंड्स, जो हम घर में चावल के लिए वगैरह बनाते हैं वही है। उसको मैंने धोकर और आधे घंटे के लिए इसे मैंने सोक करने के लिए रख दिया है। उसके बाद थोड़े से ड्राई फ्रूट्स को मैंने कट कर लिया और एक चम्मच घी मैंने पैन में ले लिया है और काजू और जो बादाम था उसको हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये स्टेप करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसी से अगर हम इस तरह से करके बनाते हैं तो हमारे खीर का जो टेक्सचर है और इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है। तो हम थोड़ा सा ही इसे रोस्ट कर लेते हैं। जैसे ही हमारे काजू और बादाम रोस्ट होते हैं तो हम उसे निकाल लेंगे और सेम पैन में हमने जो राइस भिगो के रखा था अब हम उसे डाल देंगे और एक चम्मच घी डाल देंगे और उसे भी हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। तो ये ऐसा करने से फ्रेंड्स हमारा जो हम जब खीर बनाएंगे तो वो राइस हमारा बहुत जल्दी पक भी जाता है और इससे टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो ये प्रोसेस भी आप इसमें ज़रूर करें। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसे अच्छे से अब थोड़े से हम हमें ज़्यादा इसे सौटे नहीं करना है, हमें बिल्कुल थोड़ा सा ही करना है। तो ये देखिए हम इस तरह से करके हम इसे थोड़ा सा ही इसे ये फ्राई कर लेते हैं।
यहाँ हमारे दूध में बॉयल आने लगा है और ये इसे मैंने फाइव मिनट्स तक बॉयल कर लिया है। उसके बाद रोस्ट किया हुआ जो हमारा राइस था अब हम उसे इसमें ऐड कर देंगे और इसमें से दो से तीन स्पून राइस हम बचा लेंगे, जिसका यूज़ हम बाद में करेंगे। मैं आपको बाद में बताऊंगी कि इसका यूज़ हमें किस तरह से करना है। तो हम इसे किनारे रख देते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, इसे हमें अच्छे से चलाते हुए चावल जो हमने डाले हैं इसमें उसे अच्छे से कुक करना है। तो बर्तन में अगर आगे पीछे जो हमारे बर्तन में क्रीम लग जाती है, दूध की मलाई लग जाती है, उसे हमें अच्छे से निकालते हुए ये हमें अच्छे से इसे पकाना है। तो बस इसी तरह से हम इसे पका लेते हैं। और उसके बाद ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने थोड़े से काजू यहाँ लिए हैं और उसके बाद जो हमने राइस बचा के रखा था वो मैं इसमें थोड़ा सा डाल दूँगी मिक्सी मिक्सर में और हम इसे एक पतला सा स्मूथ सा पेस्ट बनाना है। तो इसके लिए यहाँ पे मैं थोड़े से इलायची के दाने होते हैं मैं उसका भी यूज़ करूँगी, जिससे खीर में बहुत ही अच्छा फ्लेवर और टेस्ट आएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने दो तीन इलायची के जो दाने होते हैं वो निकाल दी हूँ और उसके बाद थोड़ा सा इसमें हम दूध ऐड कर देंगे और इसके साथ ही हम एक स्मूथ सा पेस्ट बना के रेडी कर लेते हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा पेस्ट बन के रेडी है। और दो तीन इलायची हम दूध जो हम बना रहे हैं खीर, हम उसमें भी ऐड कर देंगे। इससे इसका टेस्ट और फ्लेवर बहुत ही ज़बरदस्त आता है फ्रेंड्स। अगर आप चाहो तो इसमें केसर का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं केसर वाली ये खीर नहीं बना रही हूँ, ये इलायची फ्लेवर का है तो मैं इसीलिए इलायची इसमें ऐड करूँगी। आप चाहो तो केसर का भी यूज़ आप इसमें कर सकते हैं। तो उसके बाद हम इसे चलाते हुए अच्छे से पका लेना है। और आप देख सकते हो कि फ्रेंड्स, हमारा दूध भी थोड़ा सा कम हो गया है, हमारे राइस अच्छे से पक गए हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमने पेस्ट बना के रखा है काजू और चावल का, वो उसे हम ऐड कर देंगे। तो फ्रेंड्स, यही ट्रिक है जिससे आपकी जो खीर है बहुत ही कम टाइम में एकदम मस्त रबड़ीदार बन के रेडी हो जाती है और बहुत ही क्रीमी टेक्सचर की लगती है। क्योंकि काजू का जो ग्रेवी होता है हम सब्जी वगैरह में डालते हैं तो उससे उसका टेस्ट और फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, क्रीमी टेक्सचर जैसा हो जाता है। तो वही ट्रिक हमने इसमें भी यूज़ किया है ताकि जिससे हमारी खीर बहुत ही अच्छी क्रीमी और बहुत ही गाढ़ी बन के रेडी हो। तो दे, देख सकते हो फ्रेंड्स, हमने एक तो फुल क्रीम दूध लिया है, उसके साथ ही मैंने जब काजू का पेस्ट इसमें डाला तो उसका जो टेस्ट होता है और टेक्सचर होता है बिल्कुल क्रीमी क्रीमी हो जाता है, वो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो आप भी इस इसी ट्रिक से आप भी अपनी खीर जो है बहुत ही शादियों में जैसी खीर बनती है आप भी बना सकते हो। उसके साथ ही मैंने यहाँ पे एक छोटी सी कटोरी से दो कटोरी के करीब मैंने इसमें चीनी ऐड कर दिया है। तो चीनी फ्रेंड्स हमेशा आप जब भी खीर बनाएं चीनी आप लास्ट में ही ऐड करें, अदरवाइज़ अगर आप पहले ऐड कर देते हो तो हमारी जो चावल है वो बिल्कुल नहीं पकते। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारी खीर बनके बिल्कुल रेडी हो गई है। लास्ट में मैंने इसमें चीनी ऐड किया। चीनी ऐड करने के बाद मैंने इसे फाइव मिनट्स और पकाया और हमारा खीर बन के बिल्कुल रेडी है। और आप देख सकते हो कितना ये रबड़ीदार, कितना मस्त बन के रेडी है और एकदम गाढ़ी हो गई है। और हमारे जो खीर जितना हमने दूध लिया था आप देख सकते हो इसमें ज़्यादा दूध भी हमारा कम नहीं हुआ है, थोड़े से ही दूध हमारे कम हुए हैं इसमें। और आप देख सकते हो ये हमारा मस्त रबड़ीदार खीर बनके बिल्कुल रेडी है। मैंने यहाँ दो लीटर दूध लिया था, फुल क्रीम मिल्क था। आप चाहो तो टोन्ड मिल्क से, से भी इस तरह की खीर आप बना के रेडी कर सकते हैं। तो बस इसके साथ ही अब हमारी खीर बन के रेडी है। अब हम इसे सर्व करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ सर्व भी कर लिया है और आप देख सकते हैं ये कितनी गाढ़ी और कितनी मस्त दिख रही। तो फ्रेंड्स, आप भी इस ट्रिक से मस्त खीर बना के रेडी करें। जो बहुत टाइम तक आप गैस के पास खड़े होके बनाते हो तो वो उस इस तरह से अगर आप बनाएंगे तो एकदम शादियों वाला टेक्सचर का खीर बनता है। और फ्रेंड्स, जब भी आपको मन हो तो आप इसे बहुत ही आसानी से फिफ्टीन मिनट्स में ही बना के आप इसे रेडी कर सकते हैं। तो इसके बाद थोड़े से मैं यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स के साथ इसे गार्निश कर दूंगी। और फ्रेंड्स, अगर आप चाहो तो इसमें जो भी ड्राई फ्रूट्स चाहो आप अपने पसंद के अनुसार डाल सकते हैं। और अब देख सकते हो हमारी खीर एकदम मस्त सी रबड़ीदार बन के रेडी है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि ऐसी ही वीडियोज़ मैं आपके लिए लेकर आती रहूँ। और अब देख सकते हो फ्रेंड्स, हमारी खीर कितनी रबड़ीदार बन के रेडी है।
तो फ्रेंड्स, इस तरह की खीर आप भी बनाएं और मुझे कमेंट बॉक्स में लिखें कि आपकी खीर कैसी बनी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye and take care friends.